नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करते हैं राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है इक्कीस सितंबर 2024, सुबह के लगभग लगभग 9 बजे का मौसमी आधार है। इसी मौसमी आधार पर देखें, आज 21 सितंबर के दौरान भी राज्य के कुछ एक भागों पर हल्की या चुटपुट जगहों पर बारिश होने की संभावना है, लेकिन ज़्यादातर क्षेत्रों में लगभग लगभग नब्बे परसेंट मौसम शुष्क ही बना रहेगा। यहाँ पर जोधपुर संभाग की बात करें अगले 24 घंटों के दौरान तो जोधपुर संभाग के ज़्यादातर भागों में लगभग लगभग बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क बना रहेगा। आज ही फिर से दक्षिण पश्चिम हवाएं चलने की संभावना है। तेईस और चौबीस सितंबर के दौरान जैसलमेर, जोधपुर और बाड़मेर के इलाकों पर दक्षिण पश्चिम तेज झोंके आने की संभावना है, लेकिन तेईस सितंबर से दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी होने की संभावना है पश्चिमी राजस्थान से। बीकानेर संभाग की बात करें, यहाँ पर गंगानगर, हनुमानगढ़, नवगढ़, बीकानेर की यहाँ पर भी लगभग लगभग आज इक्कीस सितंबर का मौसम लगभग नब्बे परसेंट शुष्क रहेगा और दस परसेंट जगहों पर कहीं कहीं बूंदाबांदी वाला मौसम बन सकता है दोपहर के बाद में, लेकिन ज़्यादातर क्षेत्रों में अनुमान है कि मौसम शुष्क बना रहेगा। लेकिन सत्ताईस और अट्ठाईस सितंबर के आसपास में बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ के कुछ एक भागों पर मेघ के साथ हल्की बारिश की गतिविधियाँ होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। गंगा और जयपुर, भरतपुर, अजमेर संभाग की बात करें, यहाँ पर भी आज इक्कीस सितंबर के दौरान दोपहर के बाद में कहीं कहीं हल्की बौछार या बूंदाबांदी होने की संभावना है, तो कहीं कहीं मध्यम दर्जे की बारिश भी होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। सवाई माधोपुर है, टोंक है, करौली है, धौलपुर है, जयपुर है, दौसा है, अलवर के आसपास के भागों पर और नागौर के इलाके हैं, अजमेर, यहाँ पर भी देखा जाए कुछ एक भागों पर आज इक्कीस सितंबर के दौरान भी हल्की बारिश की गतिविधियाँ होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। लेकिन बाईस सितंबर से लगाकर चौबीस सितंबर के बीच में लगभग लगभग जयपुर, भरतपुर, अजमेर संभाग के इलाकों पर भी मौसम शुष्क बने रहने की संभावना है। लेकिन 25 से लगाकर 30 सितंबर के बीच में जयपुर, अजमेर, भरतपुर संभाग के इलाकों पर फिर से बारिश में बढ़ोतरी होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। कोटा उदयपुर संभाग की बात करें, यहाँ पर बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा बूंदी, बारा, झालावाड़ के इलाकों की यहाँ पर भी आज इक्कीस सितंबर के दौरान भी कहीं कहीं मेघ करने के साथ हल्की बारिश की गतिविधियाँ होने की संभावना है। दस परसेंट जगहों पर और नब्बे परसेंट मौसम शुष्क रहेगा। बाईस से लगाकर चौबीस सितंबर के बीच में कोटा उदयपुर संभाग के ज़्यादातर क्षेत्रों में पंचानवे परसेंट मौसम शुष्क रहेगा और पाँच परसेंट जगहों पर कहीं कहीं बौछार वाली गतिविधियाँ बन सकती है। लेकिन पच्चीस से लगाकर तीस सितंबर के बीच में कोटा उदयपुर संभाग के कई इलाकों पर मध्यम तेज तो कहीं कहीं एक दो जगहों पर खंड मूसलाधार बारिश का दौर भी देखने को मिल सकता है। अक्टूबर के पहले सप्ताह की बात करें तो अक्टूबर के पहले सप्ताह में भी राज्य में मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। तो आप इसी channel पर पहली बार पधारें, channel को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर करना ना कर ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।